नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Safal Raho डॉट कॉम में। तो चलिए जानते हैं कि आज की latest news में क्या मिलने वाला है आपको और क्या है आज की नई update.
CBSE board exam 10th और 12th स्टूडेंट्स के लिए यह समय काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अब एनुअल एग्जामिनेशन के लिए ज़्यादा टाइम नहीं बचा है। फरवरी में ही बोर्ड परीक्षाएँ होनी है, ऐसे में आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं बचा। इसी क्रम में आज स्टूडेंट्स की मदद के लिए कुछ आसान टिप्स और ट्रिक्स मैं बताने जा रही हूँ, जिसको फॉलो करके आप अपने एग्जाम में बेहतर अंक पाने के लिए तैयारी कर सकते हैं। सबसे पहले की पॉइंट है कि सेल्फ स्टडी पर करें फोकस। सबसे पहली बात तो यह है कि स्टूडेंट्स को अपना ध्यान रखना है कि अभी से आप अपने टाइम टेबल को सेट कर लें। स्कूल और कोचिंग के अलावा भी अपने सेल्फ स्टडी का प्लान पूरी तरह बना लें। दिन भर में आपको कितने घंटे पढ़ाई करनी है, इस बात की पूरी रूपरेखा तैयार कर लें। तो बोर्ड परीक्षा में सफल होना है तो स्टूडेंट्स को अपने टाइम मैनेजमेंट का पूरा ध्यान रखना पड़ेगा। इसका मतलब यह है कि दिन में कितने घंटे आपके सब्जेक्ट को देने वाले हैं, इन सभी चीज़ों का टाइम टेबल बनाएं और उसके अनुसार ही पढ़ाई करें। इससे यह होगा कि आप सभी सब्जेक्ट पर बराबर ध्यान दे सकेंगे। दूसरी टिप यह है कि आंसर लिखने की प्रैक्टिस करें। स्टूडेंट्स, आपको कोशिश करनी चाहिए कि किसी भी एक सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट टॉपिक से जुड़े जितने क्वेश्चन है उसके आंसर्स को लिखने की प्रैक्टिस करें, जिससे आपके आंसर लिखने की प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी और आपकी स्पीड भी बढ़ेगी, जिससे आपको एग्जाम में आंसर लिखने के लिए मदद मिलेगी। स्टूडेंट्स, नेक्स्ट टिप है कि आप तैयारी करने के लिए सैम्पल पेपर की मदद ले सकते हैं। सैम्पल पेपर हर दिन सॉल्व करें, इससे आपकी तैयारी को अच्छी धार मिलेगी और एग्जाम में आप अच्छे से प्रदर्शन कर सकेंगे। लेकिन इन सारे टिप्स के अलावा बहुत इंपॉर्टेंट ऐसी चीज़ें हैं जिसको आपको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। टाइम टेबल बनाना, उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। इससे भी ज़्यादा ज़रूरी है कि आप दूसरे तरीके के डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को दूर रखें ताकि आप अच्छे से अपने पढ़ाई पे फोकस कर पाएँ, जैसे कि mobile phone, social networking websites. इन सब तरीके के डिस्ट्रैक्शन से अपने आप को पूरी तरीके से दूर कर दें कुछ दिनों के लिए, ताकि आप अपने एग्ज़ाम पे ईजिली फोकस कर पाएँ, अपनी तैयारी को अच्छे से कंप्लीट कर पाएँ और अपने एग्ज़ाम्स को अच्छे से परफेक्टली दे पाएँ, जिससे आप अच्छे अंक प्राप्त करें और आपके आगे का भविष्य उज्जवल हो। I hope कि आपको स्टूडेंट समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपको तैयारी करनी है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और अपडेट्स के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ाई करते रहें। Best of luck for your board exams.